नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल जैपोर एक्जोटिक बर्ट सिंफो में उम्मिद करता हूं दोस्तों आप और आपके बर्ट सभी हेल्दी और फिट पार्ट होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो के टोपिक में हम बात करेंगे लुटीनो कोक सब्सक्राइब कीजिए जैपोर एक्जोटिक बर्ट सिंफो को और दबाईए बैल आइकन को ताकि आप लोगों को सारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे फ्रेंड्स कोक्टेल काफी निहायती खुबसूरत परिंदा होता है और जो पालने वाले सोकेन होते हैं जो पैरेट पालते हैं या जो बट्स एज़े पैट रखते हैं वो सभी की पसंद होता है कोक्टेल लगबग सभी के सेट अप पे कोक्टेल हमें देखने को मिल जाता ह कोक्टेल में दोस्तों जो लुटीनों होता है जो की क्रीम कलर का होता है उसमें हम आज की इस वीडियो में जानेंगे कि उन में हम नर और मादा की पहचान कैसे करें यानि दोस्तों हम मेल और फीमेल का डिफरेंस कैसे पता लगा सकते हैं आज की इस वीडियो में हम यही जाने सकते हैं कि उनमें मेल कौन सा है और फीमेल कौन सी है दोस्तों जो सबसे बेसिक जो चीज होती है कोक्टेल में वह होती है कि जो मेल होता है दोस्तों यानि कि जो नर होता है वह विसल करता है यानि कि जब आप उसको एब्सोर्ब करेंगे जब वह फ्री टाइम में होगा तो आ ऐसल नहीं कर रहा है तो फिमेल दोस्तों आप लोगों कोक्ट्ल कि पता लगाने की जो समय होता है πरलогी 9 महिने 20 महिने से बीच में आप कंफर्म कर सकते हैं कि नर मारी आशनुन तरीका है बेता हुओ और होता है इसके अलावा दोस्तो हम इनकी wings को खोलके wings में भी चेक कर सकते हैं यदि आप 9 महीने से उपर की male की wings को लेंगे जानि कि जो परो को खोलेंगे और परो के नीचे की सताय को देखेंगे तो दोस्तो वो बिल्कुल plane मिलेगी आपको जबकि आप मादा की wings को खोलके देखेंगे परो को देखेंगे तो उनमें आपको छोटे-छोटे दोड़ दिखेंगे दोस्तों यह दोड़ जिन भी wings पर आपको मिलते हैं वो डेफिनेटली मादा होती है इसके साथ ही साथ दोस्तों जो अगला तरीका है उसमें आपको कोक्टेल की वेलेंट को देखना है कि जो इस अपरावा दूस्तों मेल थोड़ा सा कम क्रीम में को थोड़ा सा कम यललोनेस होता है और मादा के चेस्ट और ऊट के पास क Grass ठीह। से ख़ती है वहां पर यल्लोनेस जदा होगी जबकिन आपको कूल को होगा बिलकुल साफ होगा वाइट कालर साथ दिखेंगा आप लोगों को इसके अलावा दोस्तों जिस परकार हम लोवर्ड में हड़ी देखके पता करते हैं तो उस परकार भी हड़ी देखके हम पता कर सकते हैं लेकिन दोस्तों कोक्टेल में हड़ी देखते टाइम आप लोगों को एक बात का विश्यस ध्यान रखना है कि कोक्टेल की हड हडी बिल्कुल पासपास होती है और जो ङल्का सा हमें हाथ लगाने पर हमली दिखती है तो लेकिन कई से कम उम्र में पटा लगाते हैं कि नर कौन सा एक मुकमल एज होना जरूड़ी है कोक्तेल का नो से महिने के बाहदqu आँ wings देखके और हड़ी देखके पता लगा सकते हैं बागे दोस्तों आप observe करके भी पता लगा सकते हैं छह स साथ मैने में जो नर कोक्टेल होता है नर होता है वो विस्लिंग करने लगता है वो ज्यादा active होता है केज़ में पिंजरे में माधा से परशतर माधा से ज्याद एक्टि udah तो जो दोस्तों इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखे आप अपने कोक् Being में ये आसानी से पता लगा सकते हैं कि नर कौन सा है माधा कौन सी है उमिद करता हूँ दोस्तों मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेर करना ना भूले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं एक नए वीडियो एक नए टोपिक के साथ जल्दी आप लोगों